हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ की। और अक्सर ये होता है कि हम रोज़ रोज़ नए नए चमत्कारी टोटके हुए, वशीकरण हुआ, सम्मोहन हुआ, माता लक्ष्मी को अट्रैक्ट करने के उपाय हुए, देवी देवताओं को प्रसन्न करने के तरीके, किसी भी फील्ड में सक्सेसफुल होने के लिए बहुत सारे उपाय और सिद्धियाँ हम प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन फिर भी कई बार क्या होता है, बार बार टोटल मेहनत करने के बाद, सारे उपाय करने के बाद भी फेलियर्स आते ही रहते हैं और फिर हमारे दिमाग में आता है हटो ये उपाय कोई काम नहीं करते। या फिर कभी-कभी तो लोग मुझसे गुस्से में क्वेश्चन करते हैं कि मैम कभी आपने ट्राई किया है, आपने काम किया है, आपके लिए काम करता है ये, या आपने कोई सिद्धियाँ प्राप्त की है? तो दोस्तों मेरा जवाब हाँ है। कैसे हाँ है और क्यों होता है मेरे साथ, आपके साथ क्यों नहीं होता? क्योंकि जब शास्त्र एक है, नियम एक है, तो मेरे ऊपर काम कर रहा है, आपके ऊपर क्यों नहीं कर रहा है, इसका एक बहुत बड़ा रहस्य आज मैं आपको बताती हूँ। और फिर अगर आप इस चीज़ को जागृत कर लेते हैं तो आप देखेंगे आप भी जो, जो ज़िंदगी में चाहेंगे वो आपको मिलता है। कोई भी काम आपके लिए असंभव नहीं रह सकता। अलग क्या है हम दोनों में, वो ये है क्योंकि आप भी सिद्धियां प्राप्त करना चाहते हैं, मैं भी करना चाहती हूँ, मैं कर चुकी हूँ, आप नहीं कर पा रहे। कारण ये है कि मेरे चक्र जागृत हैं, आपके चक्र बंद हैं। जिस पर्सन की कुंडलिनी शक्ति जागृत होती है, कुंडलिनी शक्ति में क्या होते हैं, सात चक्र होते हैं। आज मैं सिर्फ एक चक्र की बात करूंगी, बाकी के दूसरे वीडियो में बताऊंगी, लेकिन सात चक्र होते हैं और जो भी मनुष्य इन सातों चक्रों को जागृत कर लेता है वो दुनिया के भौतिक सुख से परे होकर भगवान में लीन हो जाता है। और ऐसे व्यक्ति के लिए कोई भी काम असंभव नहीं रह जाता, क्योंकि वो सिद्ध हो जाता है और सिद्धियां उसकी चुटकियों में आसानी से आ जाती है। लेकिन क्या हो रहा है, गलती कहाँ हो रही है, हम रात दिन मेहनत कर रहे हैं। और आज की तेजी भरे युग में हम अक्सर क्या करते हैं, इतने कंपटीशन में आ जाते हैं, जी तोड़ कि खुद को निचोड़ लेते हैं। और निचोड़ने से क्या होता है, हमारे शरीर में इतना डिप्रेशन आता है और ये डिप्रेशन हमारे चक्रों को दबाकर रख देता है। और हमारे चक्र क्या होते हैं, छुपे रुस्तम की तरह चुपचाप बॉडी में पड़े होते हैं, गहरी नींद में सोए हुए होते हैं। ऐसे लोग क्या होता है, सिर्फ बुद्धि से नहीं, भावना में, इमोशंस में बहते हैं और जिंदगी क्या होती है, एक एनिमल की दौड़, अंधी दौड़ में शामिल पशु के समान जिंदगी हो जाती है। तो दोस्तों आज हम ध्यान देंगे, समय समय पर चक्र वाला जो स्थान होता है इस पर ध्यान देना चाहिए, मानसिक स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए। सुदृढ़ता के साथ आप देखेंगे अगर सिद्धियां प्राप्त करेंगे इनको जागृत करके, तो आप देखेंगे किस प्रकार से आपको हर सिद्धि की प्राप्ति होती है।
पहले जा, जान लेते हैं, एक टाइम आता है हमारे जीवन में जब हमारे जीवन में हमारी सारी जीवन शक्ति रुक सी जाती है, हमको लगता है कि हम ज़िंदगी में फेलियर्स हो चुके हैं चारों तरफ से। जैसे कुछ तो महिलाएं होती है मोटापे की शिकार हो जाती है, ज़्यादा पतली हो जाती है, ज़्यादा मोटी हो जाती है, बाल कमज़ोर हो जाते हैं, सिर दर्द होता है, तनाव होता है, अनिच्छा होती है, पति पत्नी को पास आने की इच्छा नहीं होती है, अशांति होती है, मासिक की गड़बड़ी होती है, यहाँ तक कि समाज में मान सम्मान नहीं मिलता, हर चीज़ में उथल पुथल, आपको कोई दबाता है, प्रताड़ित करने लगता है, आपका चेहरा दिन पर दिन डल होते जा रहा है, फेस की तेज कम हो गई है, बार बार डिप्रेशन आता है, जांघों में दर्द रहता है, सेक्सुअल ऊर्जा की कमी महसूस होती है और बार बार शारीरिक और मानसिक समस्याएं उत्पन्न होती है। ज़िंदगी में आलस और सुस्ती भर जाती है, डर लगता है, बुरे बुरे सपने आने लगते हैं, अनजाने भय आतंकित करते हैं, कमर की हड्डी से आवाज़ आने लगती है, जांघों और नसों में समस्या होने लगती है, कमर हो, पेट हो, इन सभी का हिस्सा मोटा होने लगता है, पसीने की गंध अजीब सी आती है और कुछ लोगों की तो बॉडी से अजीब सी स्मेल आने लगती है। जब आप रूम में अकेले होते हैं लगता है कोई है, कोई है, कभी साए में किसी अदृश्य की अनुभूति होती है, स्पर्श लगता है कि कोई छू रहा है। अगर इस प्रकार से आपके साथ होता है तो आपका मूलाधार चक्र विकृत हो चुका है, कमज़ोर हो चुका है और ऐसा माना जाता है कि माता काली आपसे रुष्ट हो गई है, उनकी ऊर्जा में कमी आ गई है और कुंडली में शनि शुक्र बुध की स्थिति अच्छी नहीं है या ये समस्या उत्पन्न कर रहा है। अक्सर क्या होता है, ऐसे लोगों के साथ पूर्णिमा आती है, अमावस्या आते आते इनको मानसिक बेचैनी होती है, भूत प्रेत का भय लगने लगता है और अनिष्ट की आशंका होती है, मन में बुरे बुरे विचार आने लगते हैं जिसकी वजह से दुर्घटनाएं बढ़ने लगती है और खुद की और परिवार की सबकी उन्नति रुक जाती है। हर समय परिवार में कलह होता है, मतभेद होता है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स होती है और कम एज में ही बुढ़ापे के लक्षण आने लगते हैं। तब इन सबसे मुक्त कैसे हो? इन सबसे मुक्त होने का और सबसे ज़्यादा इजी और फायदेमंद तरीका होता है योग। हमारी जो सड़ी हुई दुर्गंधित ऊर्जा होती है, इसको शरीर और आत्मा से अलग करके हमको इससे मुक्त करता है और हमारी जो नसें हैं इनमें मुद्राओं और श्वास के माध्यम से ताज़ा ऊर्जा को आमंत्रण दिया जाता है। अगर आप भी इस प्रकार की समस्याओं से ग्रसित हैं तो समय आ गया है कि आपको भी अपने मूलाधार चक्र पर ध्यान देना चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं कि मैम ये बड़ा कंफ्यूजिंग है, चक्र समझ नहीं आता, तो आज मैं आपको इतने सिंपल तरीके से बताऊंगी कि आगे आप कहेंगे ही नहीं कि मूलाधार चक्र क्या होता है, ये चक्र क्या होते हैं, इनको हम कैसे समझें। सबसे पहले समझ लें कौन सी नाड़ी सड़ी है हमारी मूलाधार चक्र। तो आज हम बात करेंगे मूलाधार चक्र की। ये पृथ्वी तत्व को दर्शाता है और हमारे जीवन में मासूमियत और बुद्धि जैसे गुणों का के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है।
हमारा जो अवचेतन मन है इससे कनेक्टेड होता है। पिछले जन्म के जो हमारे कर्म हैं, उसके भाव हैं, उसके फल हैं, वो यहाँ जमा रहते हैं बैंक के खातों में जमे पैसे की तरह। और यही कर्म की वजह से आज हमारी लाइफ कैसी होगी ये निर्धारित करता है। और यही जो चक्र होता है मूलाधार चक्र, ये हमारी पर्सनालिटी को डेवलप करता है। इसका स्वर सा होता है और इसका ग्रह मंगल ग्रह होता है। मंगल ग्रह क्या करता है? पावरफुल ग्रह। भूमि तत्व है, यानी कि जितना आप जमीन से जुड़े रहेंगे उतना आप सक्सेसफुल होंगे लाइफ में। और इसके बीज अक्षर होते हैं वंग, शंग, शंग और संग। आपको मैं बता दूं, इस चक्र का स्वामी शनि होता है और इनकी राशियां मकर और कुंभ होती है। मूलाधार शब्द बनता ही दो शब्द से, मूल और आधार। जहां पर मूल का अर्थ क्या होता है? जड़। जो पेड़ की जड़ें होती है ना, समझ लीजिए वो जड़। और आधार का अर्थ होता है नींव, यानी शरीर का सबसे जड़ यानी रूट चक्र है ये। जो कुंडलिनी शक्ति होती है उसका जड़ मूलाधार चक्र में ही स्थित होता है और वहीं छुपकर वो पड़ा रहता है गहरी नींद में बिना हिले डुले। लेकिन जब हम उसको जागृत कर लेते हैं तो हमें ज्ञान होता है, हमें सेल्फ रियलाइजेशन आता है। मूलाधार चक्र अगर इसकी ऊर्जा में गड़बड़ हो गई तो मनुष्य को भूख नींद में भी गड़बड़ी हो जाती है और हिंसक प्रवृत्ति का, तामसिक प्रवृत्ति का हो जाता है। बेसिक और महत्वपूर्ण चक्र है। 99% जो आम इंसान है उनकी जीवन बोलिए, चेतना बोलिए, इसी चक्र में अटकी रहती है और इसी चक्र में पूरा जिंदगी वो निकाल करके मर जाते हैं एक दिन। और गुदा और लिंग के बीच ये चार पंखुड़ियों वाला आधार चक्र हमारे जीवन में ज्यों का त्यों रह जाता है। चार मन के कौन से होते हैं? चारों मन के चार कार्य होते हैं। मानस, बुद्धि, चित्त और अहंकार का प्रतिनिधित्व करते हैं और सभी इसी चक्र से उत्पन्न होते हैं। और जिनके जीवन में ये सुप्त होता है यानी सोया हुआ होता है, वो मनुष्य क्या करता है? दिन भर भोग, संभोग, निद्रा, नशा इनमें ही पड़ा रहता है। इसकी ऊर्जा इसी चक्र के आसपास एकत्रित होती है और जीवन बर्बाद हो जाता है। चक्र के बिगड़ने से बहुत सारे गंदे प्रभाव पड़ते हैं। मनुष्य लालची स्वभाव का होता है, अधार्मिक होता है, चालाकी करता है, हेराफेरी करता है, नैसर्गिक यौन संबंध, पति पत्नी के संबंध से बाहर जाकर के संबंध बनाता है, तांत्रिक प्रयोग आदि में ज़्यादा लिप्त हो जाता है, अश्लील किस्म का हो जाता है, गलत वचन बोलता है और इसी वजह से इनको गलत प्रकार के यौन रोग आदि होते हैं, एड्स होते हैं, शारीरिक और मानसिक कमजोरी आती है, संतान प्राप्ति में समस्याएं आने लगती है। जब माँ के गर्भ में आपने देखा है किसी गर्भवती स्त्री को मानव जीवन का निर्माण होता है, फैक्ट्री है वो, और इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? मूलाधार चक्र होता है। मनुष्य के रीढ़ की जो हड्डी होती है उसके सबसे पीछे बिल्कुल नीचे स्थित होता है मेरुदंड, यानी कि जो स्पाइन है उसकी अंतिम हड्डी होती है, और गुदा द्वार जो एनल होता है उसके मुख के पास स्थित होता है, यानी कि स्पाइनल कॉलम के नीचे होता है, कॉकिक्स बोलते हैं इसको।
जिसके कारण इसे जड़ चक्र, जैसे पेड़ की जड़ होती है, ये मनुष्य के शरीर की जड़ होती है। और इस चक्र के देवता भगवान गणपति हैं। चक्र का रंग लाल होता है, जो कि शक्ति का रंग है, और शक्ति का अर्थ होता है ऊर्जा, गति, जागृति और विकास। और समझ लें, जैसे किसी इमारत की बुनियाद या किसी पेड़ की जड़ सबसे महत्वपूर्ण होती है, जड़ सूख जाती है तो क्या होता है, पेड़ गया। वैसे हमारे जीवन की जड़ है ये। अगर आपका मूलाधार मजबूत है तो जीवन हो या मृत्यु, आप स्थिर रहेंगे, क्योंकि आपकी नींव मजबूत है और बाकी चीज़ों को हम बाद में ठीक से कर सकते हैं। इस, इसलिए मनुष्य तब तक जानवर समान होता है जब तक इस चक्र में जी रहा होता है। और इस पर विजय पाने वाला इंसान, आप देखेंगे चक्र अगर जागृत कर लेता है, योग के द्वारा इसको बैलेंस कर लेता है, तो आप देखेंगे कि वो मनुष्य जीवन में हर स्थिति को पार कर जाता है। योग के द्वारा आप इसको बैलेंस कर सकते हैं। योग में आप मल आसन, ताड़ा आसन, उत्कासन, त्रिकोण आसन इसके द्वारा कर सकते हैं। ध्यान से कर सकते हैं आप, मेडिटेशन करके मूलाधार चक्र को ठीक कर सकते हैं। इससे हम मानसिक शांति के साथ साथ फिजिकल स्ट्रेंथ भी हमको मिलता है। और इसका रत्न, क्योंकि मूलाधार चक्र का कलर रेड है, इसलिए इसका रत्न माणिक होता है और सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करता है। और इससे जो प्रभावित व्यक्ति है उसको लाल रंग का इस्तेमाल करना चाहिए। लाल रंग के आसन पर बैठकर मूलाधार मंत्र का जप करें। मैं बताऊंगी आगे कौन सा बीज मंत्र है मूलाधार का, और इसका जप करना चमत्कारी सिद्ध होता है। आप मूलाधार अगर कमजोर हो तो माणिक हो, रक्तमणि हो, लाल पत्थर हो, गोमेद हो, ये सभी धारण कर सकते हैं। और कुछ नियमों का आपको पालन करना चाहिए ताकि जागृत करने में समक्ष हो सके। ब्रह्मचर्य पाना मतलब अपने आप में एक शक्तिशाली लेवल पर पहुंच जाना है। अन्य केंद्रों की संभावना में काम करना फिर मुश्किल नहीं रहता। मूलाधार चक्र का मंत्र कौन सा होता है? लम। मूलाधार चक्र को जागृत करने के लिए आपको लम मंत्र का जप करते हुए ध्यान लगाना होता है। आप चाहें तो बैठकर ध्यान लगाएं या फिर ज़मीन पर खाली पांव, नंगे पांव चले। साइंटिफिकली अगर इसमें बात करें तो नेगेटिव आयंस जो होते हैं, पोटेशियम क्लोराइड, जिनको हम फ्री आयंस कहते हैं, ये हमारी बॉडी में रहकर हमें तकलीफ पहुंचाते रहते हैं। लेकिन जब हम ज़मीन पर नंगे पांव चलते हैं तो क्या होता है? अर्थिंग होती है और ये सारे आयंस अपने आप ज़मीन में चले जाते हैं और हमारा शरीर क्लीन हो जाता है। वैसे ही ओम लंग बीज का उच्चारण करने पर हमें यही फ़ायदा मिलता है। हम लोग अगर ज़मीन में आधी घंटा चलें, एक घंटा चलें, आप देखेंगे आपके लिए बहुत अच्छा है। और उसी समय आप जप करते रहे, चलते रहें, ओम लंग, ओम लम, ओम लम, क्या होगा? आपका मूलाधार चक्र और भी स्ट्रांग बनेगा।
लेकिन हम लोग आजकल क्या करते हैं, आज के युग में स्ट्रेस क्यों बढ़ रहा है, चलते नहीं हैं। चलते हैं तो शूज़ पहनकर चलते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ घर में थोड़ा ऐसा स्थान होना चाहिए जहाँ कच्ची मिट्टी हो। अगर घर में नहीं भी है तो कम से कम नियर बाय पार्क आदि में आपको अपने बच्चों को अपनी फैमिली के साथ वहाँ विजिट करना चाहिए और कम से कम हफ्ते में दो बार या एक बार ही सही आधे घंटे के लिए ओम लम ओम लम ओम लम ऐसे कहते हुए आपको उस खाली कच्ची ज़मीन पर चलना चाहिए। आजकल तो थोड़ी सी पाँव में मिट्टी लग जाए तो बोलते हैं अरे बाबा रे मिट्टी लग गई, गंदे हो गए हमारे पैर। ज़मीन का कांटेक्ट जो होता है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही आवश्यक होता है, इसलिए ध्यान रखें मूलाधार चक्र को जागृत करने के लिए ध्यान तो लगाना ही है। ओ लंग जो बीज मंत्र है इसका आपको जप करना है और साथ ही साथ ग्राउंडेड रहना है, यानी अर्थ से कनेक्ट करके रहना है। आराम से बैठ जाएं, ध्यान कैसे कर सकते हैं, कैसे पाना है आपको। रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें, अपनी जो तर्जनी उंगली है और अंगूठा है उसके साथ एक मुद्रा बना लें और हथेलियों को अपने घुटनों पर आकाश की ओर देखते हुए रखें और रिलैक्स करें। अभी आंखें खुली रखें, आप फील करें कि आनंद ही आनंद है आपके चारों ओर। आनंद स्वरूप उस परमात्मा के आप अंश हैं, लेकिन आप ये भूल गए कि आप उन्हीं के अंश हैं। आप खुद उनके अंश होकर के भगवान स्वरूप हैं और आज के बाद आनंद की भीख मांगने के लिए आपको किसी और के पास, किसी और के जीवन में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका आनंद आपका अपना एक स्वभाव है। एक नीच सेवक है जो आपका मन है, वो सेवक है, गुलाम है, लेकिन आपने क्या किया है, पिछले कर्मों के कारण उसको अपने आप उसके गुलाम बने हुए हैं। स्मरण कीजिए, आप आनंद हैं, उसी भगवान के अंश हैं जिसने ये सारा खेल रचा हुआ है और आप भगवान के अंश हैं, इसलिए आप भगवान हैं। कष्ट पाते हो कर्मों के संस्कार के कारण, अपनी इच्छा, अपनी वासनाओं के कारण हम कष्ट पाते हैं। और आज स्मरण करेंगे, आराम से सुख आसन में बैठकर आंखें धीरे धीरे मूंद लेंगे और उस ईश्वर से कनेक्ट करेंगे। ध्यान को आज्ञा चक्र यानी कि दोनों भौहों के बीच पर टिकाएंगे और दो चार लंबी गहरी सांसें लेंगे। सात से दस श्वास ऐसे ही आपको लेनी है और अपने मन ही मन कहना है, मैं परम चेतना हूँ, मैं स्वयं ईश्वर का अंश हूँ, मैं आनंद स्वरूप हूँ, मैं स्वयं आनंद हूँ। बार बार यही बोलना है, मैं परम चेतना हूँ, मैं स्वयं ईश्वर का अंश हूँ, मैं आनंद स्वरूप हूँ, मैं स्वयं आनंद हूँ।
मैं परम चेतना हूँ, मैं स्वयं ईश्वर का अंश हूँ, मैं आनंद स्वरूप हूँ, मैं स्वयं आनंद हूँ। दस मिनट हम नहीं काट सकते, आपको अकेले में बैठ करके इसको करना चाहिए इस प्रकार से ध्यान। और दस मिनट के बाद अपना ध्यान को अपनी रीढ़ के अंतिम हड्डी पर आपको लेकर के आना है। कैसे लाना है? अपनी चेतना को मूलाधार चक्र जो मैंने बताया आपकी पेरोनियम है, गुदा और ज्ञानेंद्रियों के बीच का स्थान है, वहां पर आपको केंद्र करना है। और फिर मन ही मन आपको लम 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 लम, आप जितनी लंबी सांस ले सकें उसको मन ही मन, मुंह से उच्चारण नहीं करना है, मन ही मन आपको जप करना है मूलाधार पर अपना ध्यान टिकाकर। ध्यान है, मानसिक जप ही होना चाहिए, बोलकर आपको नहीं करना है। दस मिनट तक मंत्र का जप करें और उसके बाद ध्यान को फिर से अपनी भौहों के बीच अपने आज्ञा चक्र पर ले आएं और दो मिनट तक ध्यान को आज्ञा चक्र पर रखते हुए मन ही मन ठाकुर जी को, अपने ईश्वर को धन्यवाद दें। इसके बाद आप धीरे से आंखें अपनी खोल करके आप अपनी ध्यान से बाहर आ सकते हैं जब आपकी इच्छा। दोस्तों, इस प्रकार से कम से कम आधे घंटे, पौन घंटे आप शुरू कीजिए, पाँच मिनट से ही आप शुरू कीजिए, दस मिनट से ही, जो आपको अच्छा लगे। समय की कोई पाबंदी नहीं है, कहीं भी बैठ करके किसी भी अवस्था में बस रिलैक्स कर ले और फिर आप धीरे धीरे इसको अपनी आदत बना लें। आप देखेंगे आपका मूलाधार चक्र जब जागृत हो जाता है, आपके स्वभाव में कितना परिवर्तन आ जाता है, आपके अंदर वीरता आती है, फाइटिंग स्पिरिट आती है, लाइफ से निर्भीकता आती है और आनंद का भाव आपके अंदर जागृत हो जाता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि सिद्धियां आप प्राप्त करने लायक बन जाते हैं और इस चक्र के जागृत होने से मन में इतना आनंद आता है कि आप स्माइल खुद तो करते ही हैं, साथ ही साथ आपके आसपास के लोगों में आप स्माइल बांटने लगते हैं। ध्यान रखें दोस्तों, सात चक्र मैंने बताए, इसमें सबसे पहला चक्र रूट चक्र जिसे हम कहते हैं, जड़ चक्र कहते हैं, वो होता है मूलाधार चक्र। और ये एक बार जागृत हो गया तो फिर आपकी बाकी की कुंडलिनी शक्ति चमत्कारी रूप से फटाफट जागृत हो जाती है। बस शुरुआत आपको हमेशा मूलाधार चक्र से करना चाहिए। आप देखेंगे आपके अंदर पवित्रता, निरासक्ता, अबोधिता, सुज्ञता, आत्मविश्वास, दिशाओं का ज्ञान सब कुछ आपके अंदर भर जाता है। और आज से ये ध्यान आप शुरू करें और जीवन के आधी से ज़्यादा मुश्किलें आप खुद से हल कर सकेंगे। आपको मुझसे क्वेश्चन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। काली माँ की पूजा करें, आराधना करें, साधना करें। आप अपने पाँव में जो स्त्रियां हैं वो चांदी की पायल पहन सकते हैं, लड़के जो हैं वो चांदी के कड़े अपने हाथों में धारण करें, कानों में सोना पहने, कमर में काले धागे में लोहा या मैग्नेट धारण कर सकते हैं। और ध्यान रखें, सुबह या शाम के वक्त कच्ची मिट्टी या काली मिट्टी में कम से कम 10 से 15 मिनट आपको ज़रूर टहलना चाहिए।
आपको ध्यान रखना, जो साधक हैं, जो सिद्धियां प्राप्त करना चाहते हैं, उनको भगवती काली का यंत्र बनवाकर अभिमंत्रित करके उसको चांदी की ताबीज में गले में धारण करना चाहिए। और जो आपका आज्ञा चक्र है, यानी भौं के बीच की जगह और आपका मूल आधार है नाभि पर, आपको सिंदूर लगाना चाहिए। भगवती काली माँ की आराधना नियमित रूप से करें। बाघ हो, शेर का नाखून हो, अगर कहीं से मिल जाए आपको तो सिद्ध करवा कर चांदी की ताबीज में उसको धारण कर लें और मूलाधार पर आपको चुंबक बांधना चाहिए। अय्याशी से बचें। दिन में रति क्रिया मतलब पति पत्नी का संग आदि ना करें, पर पुरुष पर स्त्री गमन इस दौरान ना करें। और गाय हो, कुत्ता हो, ये आप पाल सकते हैं, या फिर आप नहीं पाल सकते, आपके पास जगह नहीं है तो गाय कुत्तों की, कौवे को भोजन दे, चिड़िया को भोजन कराएं। इस प्रकार से आपको जानवरों की सेवा करनी चाहिए। रात को सोते समय अपने रूम में लाल रंग के बल्ब का प्रयोग करें और इस प्रकार से आप एक बार अपने मूलाधार चक्र को जागृत करके देखिए और फिर देखिए आपके जीवन में कैसे पॉजिटिव बदलाव आते हैं। आप जो भी उपाय करेंगे, चमत्कारी उपाय, टोने टोटके आदि भी करना चाहेंगे, वो सभी सिद्धियां आपके लिए तुरंत तुरंत काम करने लगेगी और आपके जीवन में ऐसा सक्सेस आएगा। तो 2019 में आप ये करके देखिए दोस्तों, शुरुआत है 2019 की और एक बार इस नए साल में आप इस कदम को उठा लेते हैं, पूरा साल आप सुखी रहने वाले हैं। इसके अलावा आगे के वीडियोज़ में मैं फिर कभी बताऊंगी आपको, छह चक्र और होते हैं, आज हमने सिर्फ मूलाधार की बात की है। स्वाधिष्ठान चक्र होते हैं, मणिपुर चक्र, अनाहत, विशुद्ध, आज्ञा चक्र और सहस्त्रार चक्र। ये छह चक्र और होते हैं, लेकिन आज के बाद आप सिर्फ मूलाधार चक्र को पहले हम जागृत करेंगे और अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी का वास करेंगे। फिर देखेंगे ज़िंदगी में कैसे हमें जो चाहते हैं वो नहीं मिलेगा। कर लीजिए उपाय दोस्तों, और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे, सभी लोगों से इसे ज़रूर शेयर करें। जो लोग भी ज़िंदगी में हारे वैसे हैं, उन सभी से बताएं कि उनकी ज़िंदगी की असली प्रॉब्लम उनके चक्र में स्थित है। उसको सुधारें, उसको एनर्जाइज करें और फिर देखें ज़िंदगी आपके आप पास कैसे खुशियाँ लेके आती है। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।